चलिए, स्टार्ट करें, इंट्रोडेक्शन, इंपॉर्टेंट क्या-क्या है, उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे, मैं स्रिफ और स्रिफ इंपॉर्टेंट थियोरी लेके चलूँगा, फास्ट आपका आता है, what is the limitation of the financial accounting? limitation क्या है, financial accounting का, सुनियेगा, financial accounting का limitation क्या है, कि सबसे पहले और सबसे main मैं यहांपे काम करता हूँ, financial accounting का limitation यह है, ध्यान से सनियेगा, कि financial accounting में हम सारी बातों को record करते हैं cost को जो है different नहीं करते ऐसा जैसे cost rate अपन ने किया होगा तो cost rate में हर एक element को define किया prime cost, wages इसमें जाएगा लेकिन financial accounting में खर्चा है तो खर्चे को P&L के debit में डाल देते हैं उससे classify नहीं करते हैं कि manufacturing से related है या फिर किस से related है simply डाल देते हैं तो limitation में देखिएगा क्या लिखा हुआ है सर limitation में लिखा हुआ है कि financial accounting does not give classification cost figure और different मैं highlighter ले लेता हूँ कहता है कि जो हमारा financial accounting है does not affect the classification cost figure और different department मतलब इसमें department नहीं है आपको अगर salary दिया है तो दो लाग रुपए का salary दे दिया अब भाई manufacturing department का है कि service department का यह नहीं बताता है आगे क्या कहता है सर कहता है कि financial accounting not provide educate, educate का मतलब क्या होगा proper cost figure मतलब variable cost और इस तरीके का जो fixed cost है semi variable यह नहीं बताता है, यह simple बताता है, यह खर्चा हो गया सबसे बड़ा disadvantage यही सारी चीज़े है it does disclose any reason for any आपका variation कहता है कि यह कोई भी variation होता है तो उसका भी यहाँ पे यह financial accounting में कहीं, आपने अभी तक P&L किया होगा P&L में कहीं पता चला कि इतना variation हुआ, पहले wages अब था wages ही है, तो नहीं नहीं पता चल पाता है हमारे financial accounting तो वही बाते बताएं गई it does not provide, आगे क्या कहता है it does not provide cost of material मतलब material का क्या cost है उससे मतलब नहीं है, वो directly लिख देगा आपका पूरा तो simply मैं, अगर simple word में देखा आप पढ़ेंगे तो आपको भी समझ में आज अगर quickly revise करने के लिए थियोरिया है तो simple सी बात है, financial accounting detail सारे चीजों को नहीं बताता जबकि cost accounting हर एक चीजों को detail बताता है financial accounting में कुछ ऐसे खर्चे भी हैं जो की दिखाई जाते हैं जो cost में नहीं को सेपरेट करते हैं बस आपने इतना लिखना है दस पॉइंट में से आठ पॉइंट आराम से याद हो सकते हैं आपको और मैं सारे पॉइंट को नहीं पढ़ रहा क्योंकि आप भी पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा एक बर फिर से फटा-फट मिर साथ सुनिए और मिर साथ बोलिए कि जो limitation है financial accounting के ये cost को क्या करता है cost को अच्छे से classify नहीं करता है और ये नहीं हमारे सारे direct expense indirect expense को अच्छे से दिखाता है variable overhead को नहीं दिखाता अच्छे से तो यही सारी चीज़े क्या है limitation बहुत important question है so so important question मैं कहूंगा आपको मैं दो बार highlight कर देता हूँ इसको दो तीन बार आप इसे जरूर करके जाएं sir regular के paper में क्या है था अभी पहले हम एक बार theory करें फटा-फट regular के paper की भी theory सारी देख लेंगे चलिए अगला question है जी three इसको पढ़ने की ज़रत नहीं सेम है जो important है वही आपको मैंने notes upload कर दिया है टेलिग्राम पे भी और साथ के साथ मैंने upload कर दिया है application वाले बच्चों के लिए लिए पीडिया format में अब अगला question आ जाते है सर अगली question में कहता है कि cost accounting is unnecessary बोला गया कि यार cost accounting करते हो ना तो तुम यह जरा है फालतों की बाते हैं यह क्यों फालतों में पैसा खर्च करते हो नए accountant बुलाओगे cost sheet मनाएगा P&L से भी तो profit आ रहा है तो यह बोला गया और बोला यह भी बताईए and has not needed और इसकी जरुत नहीं पड़ती है यह भी बताईए आप क्या ऐसा सही है comment करिए तो पहली बात हां जी cost accounting बहुत लोगों का ऐसा मानना है कि unnecessary है बेकार है लेकिन यह गलत है cost accounting जरुरत पड़ती है बड़े organization में अगर आपको हर चीज की क्योंकि पता है अगर एक समान आपको 1000 का विक रहा है एक 900 इंडियान का विक रहा है तो पता है आप कौन सा खरीदेगो 900 इंडियान का खरीदरों के फटा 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 एक रुपए के पीछे customer ना दूसरे जगा shift हो जाता है तो क्या लिखता है some people feel cost accounting is क्या कहता है कि some people some people feel cost accounting is unnecessary कुछ लोग financial accounting provide detail of accounting information और बोलता है कि financial accounting detail information बढ़ता है there is no need to maintain cost accounting वो बोलता है cost accounting बनाने की जोर इतनी फालती की बात है कुछ लोग ऐसे हैं but such a argument out of ignorance about the utility of cost accounting यह argument कुछ भी नहीं है यह cost account को बस छोड़ना जाते है financial accounting information is meet legal necessary providing information यह legally बनाना पड़ता है आपको audit के लिए करवाना पड़ता है यह सारी चीज़े बाते बताई गई है आगे conclusion में चलते हैं sir cost accounting unnecessary to provide detail in for cost accounting is necessary to provide detail information भी नेसेसरी है detail information के लिए और sir unit cost objective के लिए भी है management so that business can be run efficiently cost accounting के लिए आपको बिजनस रन करेगा तो सारे मिलागे बाते आपको वही लिखना है क्या cost accounting एक expenses है तो जी हां cost accounting expensive है इसमें expensive क्योंकि छोटे लोग नहीं रख पाते क्योंकि cost accounting जैसे CMA का कूर्स सुना होगा आपना ICWA वो लोग करते हैं तो वह महिने का 50-60,000 रुपे salary लेते हैं तो आप मानलो एक परचुन की दुखान वाला cost accounting कहां से रखेगा बहुत expensive salary होत but cost accounting staff को देना पर रखना पड़ता है हमें it not be position to afford जुसके पास afford नहीं कर सकते उसके लिए दिखते वाली है तो हाँ जी बिलकुल सही बात है यह expensive है अगला कहता है cost accounting is luxury गलत बात यह cost accounting luxury थोड़ी है सोब आजी थोड़ी कर रहे है cost accounting करके हम competition से लड़ रहे है cost accounting करवा के हम अपने product को खम कर रहे है तो कहता है cost accounting system should be not treated as luxury इसे luxury नहीं माना जा सकता its maintained addition financial accounting would be there for the completion तो simple सी बात है यह अलग से बनाए जाता है जो business के लिए जरूरी है इसे luxury ना कहें तो बहतर है चलिए देख लेते है recording चल रही है नहीं चल रही हाँ जी बिलकुल recording चल रही है यह ऐसा ना होना है कि मैं इतने मेहनत करूं record ना हो अब कहते हैं अगला question बहुत important यह भी question जो question है मैं सारे important important बता रहा है इसमें साने के संभावना है question what do you mean by the cost center or cost unit cost center or cost unit क्या होता है जैसे cost center क्या होता है पूरे organization की costing निकालते है पूरे organization का पूरे organization का जैसे suppose करिए आप आपका एक organization है जैसे कि मैं बात करता हूँ यह पूरी एक factory है है ना इस पूरे factory का अगर मैं cost निकालता हूँ तो यह पूरे फैक्टरी का अगर मैं cost निकालता हूँ तो unit का cost भाई यह मेरे पास तो mouse से कर रहा हूँ साब साब लिखने रहा तो बस समझ जाहिए आप ठीक है ना क्योंकि इतना highly equipment को है नहीं कि जो मैं आपको अच्छे से एक्दम से कर पाऊ लापटप पर इतना ज्यादा cost center यह काफे important है itself defined as the कुछ कहते हैं देख्या ICMA आपका जो आपका CMA भी है CIMA जिसे बोलते हैं cost management उनका है allocation जैसे की factory है person जो हाँ काम कर रहे है item equipment groups of these सभी को which cost may be a certain and used for the purpose of cost control इन सभी का costing निकाला जाता है यह देखिए मैंने बताया था ना इन सभी का costing निकाला जाता है क्यों निकाला जाता है ताकि हम अपने cost को control कर पाए कि कहां पे ज़्यादा खर्चा लग रहा है cost unit क्या है जना cost unit है कि a unit quantity produce service time or in relation to which cost may be a certain expense cost unit एक unit पे कितना खर्चा है वो बताना आगे क्या कहता है cost unit को ascertain the key activity of cost so because of necessary तो simple सी बात है देखो इसका मतलब क्या है कि cost unit का मतलब है कि cost unit हो होता है जिसके अंदर के हम एक unit की cost निकाला इसके अंदर एक question यह highly important मैं बताऊंगा इसके उपर अलग से question आ जाता है कोई measurement का हलाकि मैंने notes में भी दिया हुआ है और इसके अंदर यह measurement आप पढ़िएगा जरूर कई बार चार तीन नंबर का question पूछ लेते हैं सर क्या पूछ लेते हैं जैसे रेडियो टीवी को किस में नापोगे कार को किस में नापोगे bricks कैसे होता है per thousand एक हजार की ETI आई या आप बोलोगा ने चार ETI देते तो नहीं मिलता है अलाकि आपके हास-पास मिल जाता होगा लेकिन हजार में counting होता है hospital में कैसे counting हो per bed patients के हिसाब से transportation में per ton km किया था ना अपनने service cost अब इसके बाद क्या है आपका अलग-अलग है आपका cement है per bag के हिसाब से तो यह एक बार आप ना पढ़ लिजेगा इन चीजों को कैसे जैसे कि आपका मान लेते हैं कि suppose milk दूद किसमें करते हो लीटर में होता है और oil की बात करें तो oil किसमें होता है barrel में होता है कुछ चीज़े लीटर में होता है कुछ चीज़े आपका barrel में भी होता है ठीक है न तो वो चीज़े आप एक बार पढ़ लेजेगा तो काफी important question था तो चलिए एक बार फटा-फट से हमने तीन question देख लिया तीनों question को revise किया जाए पहला क्या है limitation of cost accounting तो क्या है कि cost accounting हमें detail information नहीं देख लिमिटेशन ऑफ financial accounting पानेशल accounting क्या है कि यह हमें detail information नहीं देता और detail information नहीं देता जिसकी वज़े से क्या होता है कि बहुत सारे चीज़ों को हम अच्छे से समझ नहीं पाते हैं जैसे कि direct labor, indirect labor जैसे कि आपका variable cost, fixed cost यह सारी बाते financial accounting नहीं बताते ह करना चाहिए तो हमने इक वो देखा अगला question था हमारा cost unit cost center तो पूरे department के cost तो cost unit cost आपका जो पूरे department का है उसको हम क्या कहते हैं पूरे department का cost center कहते हैं और cost unit का मतलब पूरे एक unit का costing इस तरीके से निकाले तो ठीक है जी सर यह तीनों important question था अब आगे चलते हैं important question पे बाकि आप दीरे दीरे पढ़ लीजिए अपने हिसाब से तो मैं जैसे जैसे होगा मैं chapter wise फटा-फट से डाल दूगा अलग-अलग पार पर चलिए काफे important point है important point क्यों है देखते हैं कौन सा question है जी कौन सा question है यह था हमारा question कहां गया कहां गया ओ माई गॉड कहता है cost may be classified into the variety of way according to their nature classify करिये explain the discuss statement given तो कुछ classification करिये cost कितने तरीके के होते हैं इसमें main main चीज़े पढ़ हुआ जैसे indirect cost पहले सबसे पहले direct cost तो direct cost कौन से cost होते हैं साथ direct cost वो cost होते हैं जिसको देख के पता लगाए जाए अब simple सा एक example लोगा देखो direct भी पता चल जाएगा indirect आप सब मैगडी में जाते हो बर्गर खाते हैं जो बर्गर खाते हो आप मैगडी के अंदर इसके अंदर मान लो आपको 300 रुपे का बर्गर दिया आप सब तो चले गया और खा भी लिए आपने और अच्छे से आपने enjoy भी गया लेकिन आप में से सभी दोस्त बैठके वहा लाएक लिए इसके अंदर ना देखा जाये तो समान बड़ा कम लगा हूआ है यार कितने का बंद 10 रुपे का होगा आलू कितने का होगा पांच रुपे का रोगा हदमार के 50 रुपे का वहगा तो आप जो कॉस्टिंग करते हैं वो कास्टिंग आप सरिफ जो चीज खा रह कर सकते हैं देखते ही और सेम इसी तरीके से फॉर इग्जामपल वेजेज आपका कारपेंटर कैंद बी इजिली अडिटिफाइड इक्जामपल इन डारेक्ट जिसको नहीं कर सकते धीज आर जिस्ट आप्वोजित आफ देरेक्ट पॉस्ट अपने डारेक्ट पोस्तुर्ट और जो बाहर गार्ड खड़ा था, गार्ड की सेलरी तो आपने जोड़ी नहीं, वो किस कॉस्ट का पार्ट हो गया, इंडारेक्ट, तो according to element, generally cost element कितने में होता है, material, labor और expense, expense को हम overhead के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखेएगा, चलिए आगे चलते हैं सर, direct material, direct labor, यह हमने पढ़ लिया है, और इसको आप पढ़ेंगे, और हम, जिस जिस पर मैं points लगाता जा रहा हूँ, अब आजाते हैं सर, variable cost, देखे, variable cost कौन सा आता है, वो cost जो की, जैसे जैसे आप unit बढ़ाएंगे ना, जैसे, suppose करो example लो, example जैसे मैंने लिया, आपका एक unit बनान में पांच रुपे का खर्चा है, यह unit है, और यह खर्चा है, एक्सपेंस है, तो बताइए, पांच unit बनाएंगे, तो कितने का खर्चा आएगा, तो बहुत सिंपल सी सर बात है, पांच unit बनाएंगे, तो पांच रुपे के हिसाब से हमारा खर्चा जो आएगा, वो आएग है जितने unit बनाओगे उतना खर्चा होगा अब इसके बाद जैसे example variable cost में क्या क्या हो सकता है direct material हो सकता है जितना material use करोगे उतना ही खर्चा होगा जी है ना जैसे कि जो भी material use करोगे direct labor हो सकता है डाल labor तो फिक्स होता है इसमें ऐसे कैसे लिखे दिया इन्होंने अरे कई लोग में piece वाले भी होते हैं 10 piece बनाओगे तो 10 piece के लगेंगे एक piece के साब से ठीक है power होता है बिजली का बिल जितना use करोगे यह है हमारा इसका graph बना रख आप graph प्रीज आप एक बार देख लिजेगा करेंगा क्योंकि जैसे जैसे देखें इस साइड में क्या है cost और इस साइड में क्या है unit जैसे जैसे यूनिट बढ़ेगा वैसे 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 इसके difference पढ़ेंगे न तब देख लेंगे इसके अंदर अभी पढ़ना है यह वार में चलो अभी पढ़ लेते हैं आगे फिर हम इसको बोल देंगे हमने कर लिए उसके लिए उसके लिए वर्ड देखो क्या लिखा हुआ है इंफ्लेंस्ट बाइ एक्शन यानि जिसको आप एक्शन लेके यानि आप अपने कुछ स्टेप्स लेके आप उसके सही कर सकते हैं जैसे क्या कहता है और दीज विच कैन भी इंफ्लेंस्ट बाइक्शन ऑफ था स्पेसिफाइड नंबर ऑफ अंडर्टेकिंग मतलब क्या हुआ यहां पर अंडर्टेकिंग मतलब जो आप वर्क कर रहे हो काम कर रहे ह आपका या तो लीस्ट या पार्टली विच कंट्रोल ऑफ मेनेजमेंट जो की मेनेजमेंट के हाथ में होता है और अंडर्टेकिंग क्या होता है यहां पर क्या होता है इसको आप बना बना के लिख सकते है अपने लेंगविज में पढ़िए आपको समझ में आ जाएगा और जो बच्चा हिंदी में देना चाहता है वो भी दे सकता है चलिए सर यह भी समझ में आ गया ठीक है न अप मेरा में मोटिव है कि आपको जो थियोरी है न वो आपको जब बताया जाए तो वो थियोरी आपके न दिमाग में आ जाए ठीक है फटा फट से एक बार उपर से रिवाइस करते हैं जल्दी जल्दी मेरी कोसिस है कि पूरा का पूरा आपको याद हो जाए ताइम कम लेंगे आ जो भाई बड़ी दूर चले गए हम तो चलिए पहली बाग तो सर लिमिटेशन क्या है लिमिटेशन के अंदर फिर से अगेन मैं बोलना चाहूंग क्योंकि कोस्ट अकाउंटिंग और फ्टानेंस अकाउंटिंग के लिमिटेशन सबसे बड़ी यही है कि वो चीजों को अच्छे से क्लासिफाइन नहीं करता डैरेक लेबर जो दिखाने वाले नहीं है फाइनिस के अंदर जैसे अबनॉर्मल लॉस वगरा एंड एक्सेक्टरा चीक है सर पहला पॉइंट हो गया है दूसरा पॉइंट क्या यह आपका क्या कॉस्ट अकांटिंग अन्नेसेसरी है तो कुछ लोगों का मानना है कि अन्नेसेसरी है वैसे अ मेजर्मेंट करने का तरीका इसके बाद आगे चलते जाएंगे इसके बाद हमने क्या देखा था डारेक कॉस्ट कौन से होते हैं बर्गर का एक्जामपल लिया जो डारेकली देखके आप बता सकते हैं इन डारेक कॉस्ट कौन से होते हैं जिसको आप देखके नहीं बता सकत है by management uncontrollable non-controllable जिसे management control नहीं किया जा सकता जैसे के fix expense चलिए सर यहां तक हो गया अब इसके अंदर फुर्दा कुछ आपके meaning है उसको देखते हैं पहला sunk cost नाम बड़ा जीब सा है sunk cost अब sunk cost ऐसा मान सकते हैं कि जैसे की मान ली जैसे sunk cost का example दो कि जब कभी आप business के पैसे लगाएं तो वो समझे लो आपके पैसे वापसी नहीं आएंगे एक तरीके से डूब गए तो यह न सिंक संक संक वहा से बना है दूबना जैसे मन लेते हैं हमने दिवार बे लिए हम नए शोरूम खोल रहे हैं और कहल दिवा atra दिवार फे पेंट करवा या उस paint के अंदर हमारा खर्चा हुआ होगा ऑनि हुआ है पैंट पेंट सर खरचा हुआ हुआ है अब business चलान अनका समान वो आप बेच पाऊ जैसे कि आपने counter बेच दिया या फिर और भी बहुत सारी चीज़े stock raw material किसी को बेच दिया लेकिन paint कैसे बेच हो गई वो तो paint तो दिवार पे हो गया उसमें खर्चा तो लगा और अगर मालो आप दुखान बंद भी नहीं करते तो क्या paint वाला को आप बे खर्चा हुआ तो हो यह कहता है तो आप मन में तो बोलते हो जहां घर में रह तो एक करोड का मकाल ले लिए बोलते तो हो आना कि एक करोड का मकाल है क्या उसे बेच दोगे अब रोड पे थोड़ी ना जाओगे तो जो मकान लेते हैं वो संग कोस्ट का पार्ट होता वो खभी बाप से नहीं मिलता हां मजबूरी में बेच दोगे उसकी अलग बात है कहता है दा कौस्ट इस संग कोस्ट है विकॉस इंकर् इसका डिसीजन पर कोई परभाव नहीं पढ़ता न्यू लेंड वगरा लेने पर चीक है सर संकॉस इंपॉर्टेंट है आगे चलते हैं सर और कुछ इंपॉर्टेंट है क्या होता है सिंपल एकनामिक्स में आपने पढ़ा होगा अपॉर्चनेटी कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जिसके के एक कॉस्ट के बदले दूसरा हमारा कोई ना कोई अपॉर्चनेटी होता है जैसे सर समझ में नहीं आया अब क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा कुछ समझो अपॉर्चनेटी कॉस्ट जैसे कि मान लेते हैं कि आपको जैसे अभी मैं for example आपसे बात करूं तो डियू के अंदर जितने भी बच्चे हैं वह क्लासिस ले नहीं देते तो मुझे लगा मेरे को यूटूब पे चैनल बनाना चाहिए यूटूब पे चैनल बनाएंगे तो उससे क्या होगा बच्चे देखेंगे वह अलग बात है कि डेली के साट सतर हजार बच्चे लगाते हैं एक बार दिस इस कॉस्ट एंड अल्टरिनिटीव पहले मैं 12 को पढ़ाता था मुझे अपोर्चनिटी ग्रेजूशन में लगा तो मैं ग्रेजूशन में आ गया इस में अपोर्चनिटी कॉस्ट इस एडवांटेज यह एडवांटेज है और गॉन टू तू रि बंध हो गया तो बिल्कुल । एकदम बंध हो गया एकदम लॉक्डण लगा मास्क के डिमान बढ़ ग़ी जब मास्क की डिमान बढ़ी तो कपड़ी की डिमान बढ़ी तो और विंद मिलता चल पड़ा जो कंपनी बंध होने वाला था लाउस में उसने क्या करaquा बैंक convert into the debenture जैसे कि माल लो आपने FD कर वाया FD पे 10% मिल रहा है debenture में आपको 15 मिल रहा है तो आपने opportunity देखा और वहाँ पे आपने convert कर लिए जो जो important points है सभी आपके लिए डिसकस करना हूं ठीक है आपके various methods इसके अंदर है तो methods में सबसे पहला आता है job costing तो समझेगा job costing क्या होता है अब ध्यान से समझेगा पूरा समझ में आ जाएगा मैं अपनी एक कहानी बताता हूं मैं जब मैं CA intermediate में था तो फिर उस time पे आर्टिकल होती है ट्रेनिंग होती है तो ट्रेनिंग पे मैं जाय करता था तो हरी दुआर में एक Atlas की company है Atlas cycle बनाती है तो मेरे को तो यही पता था उसका नाम था Atlas Pharma Sutical मैं बड़ा परिशान हुआ है और cycle बनाने याली company दवाई कपसे बनाने लग गई और ऐसे ही गया Atlas के एक unit में Atlas Tube के नाम से था मैंने पूछा Atlas वालों से उन से जाके क्योंकि हम detail में तो पूछी सकते है मैंने पूछा भाई साब यह तो दवाई बना रह होगे यह बहुत बड़ी-बड़ी company दवाई की है इनके पास इतनी demand है ना कि यह पूरी नहीं कर सकते हैं और एक नई unit बनाने के लिए जैसे मान लो के 100 unit एक department बन रहा है डिमांड आगे इनके पास 120 unit तो 20 unit के लिए एक नई factory थोड़ी न लगाएंगे 100 unit के लिए चल रहा है या तो 100 unit और आजाए तो एक factory लगाए तो यह 20 unit क्या करते हैं किसी छोटी-बोटी company से बना देते हैं तो यह कह रहते हैं कि उसको देते हैं चोटी company को जैसे अटलस हमें सिपला वाली दवाई देते हैं फार्मुला दे लेते हैं सब कुछ होई देते हैं हम उसको अपनी machinery यूजज करके उसको तेयार करकर देते हैं बदले में हम पर हिसाब कास्टिंग लेते हैं तो उसे पता है क्या बोलगा जाता है जॉप कास्टिंग का मतलब जॉप कास्टिंग का मतलब सर होता है के हमारा सब कुछ बस आप क्या करेंगे उसको बना के दे दिजीए जैसे आप जिस पे फोन पे देख रहे हैं, फोन भी जॉब कोस्टिंग में, इसके अंदर क्या है, जैसे माल लेते हैं, आपका फोन के अंदर प्रोसेसर स्नैप रियागन का है, अगर माल लेते हैं, आपका फोन पूर रियल मी है, अगर ये खुद का प्रोसेसर बनाती तो और instruction from customer, customer के थूरू instruction होता है to ascertain a cost, सर समझ में नहीं आ रहा, देखो, फिर से समझते है, job costing is used in the type of production, ये production से related होता है, where work is done against order, order मिलता है तभी होता है, and instruction from customer, जब customer से एक instruction में लेगा, तो जैसे supply company Atlas को दे ली थी, to ascertain the cost each job, मतलब ये क्या होता है, हर job होता है, कि एक बार कितने batch गया है, एक बार में कितना कर रहा होता है, separate account is to be prepared for each job ascertained to the cost, और इसके लिए अलग-अलग account बनता है, जैसे job one, जैसे process बनता था न, अपना, वैसे ही job का होता है, तो यहाँ पर क्या कहता है, for this purpose, each job given, आपका one job number, हर job को number देते हैं, आप कई बार दबाई में देखना, या किसी product में देखना, जैसे आपका product तो आप देखो, कि medicine में बहुत होता है, कि यह है और पीछे भी देखो, यह manufacture by कोई और company लिखा होता है, तो जो manufacture कर रहे हैं, तो वो job, यानि दूसरी company है, तो इसका मतलब job costing है, तो hopefully समझ में आओगा, simple सी मैंने बात बताई, job costing का मतलब है, जब हमारे पास ज़्यादा क्मा आ जाता है, तो हम किसी और से करवा लेते हैं, तो उसे job work बोला जाता है, ठीक है सर, आगे क्या कहते हैं, contract costing, contract costing तो आप से छुपा हुआ नहीं है, यह contract costing construction के लिए होता है, यह कहता है principle, contract costing does not in principle differ from job costing, job costing जैसा ही माल लिजे, contract costing से big job, यह बहुत बड़ा बड़े contract लेते हैं, उसके अंदर होता है, construction के लिए आता है, for example, this type of generally industry undertaking building construction से related होता है, सर, batch costing क्या है, job costing हो गया, batch costing, देखो batch costing ऐसा होता है, lots आपने सुना है के एक batch में इतने बने, जैसे कि आपका, जैसे हम बोलते हैं के इस बार एक lot आ गया, दूसरा lot आ गया, किस तें, जिस तरीके से बोलते हैं, ऐसे batch होता है, जैसे मैंने 10,000 unit का आपको order दिया, आपने 500 unit भीज दिया, बोला कि जी मैं आपको 500-500 unit करके भीज़ूँगा, बनाके, मैंने बोला ठीक है, जी 10,000 unit का 500-500, तो 500-500 unit करके भीज़ूँगा, तो batch हो, तो उसको क्या बोला जागा batch, यानि आपने एक batch बना दिया, एक unit को भीजने के लिए, तो क्या कहता है, बड़ा छोटा सा definition है, लिखिन बहुत काम का है, जो भी करवा रहा हूँ, सारे ही काम के है, यह order like a production, आपका arrange in, आपका किसमे, convenient, आपके हिसाब से जो convenient है, उसके हिसाब से बनाए जाते है, batches, each batch is treated as one job, one job के हिसाब से मतलब एक job, example, this type of costing industry, like manufacturing company, जैसे की biscuits company, वगएरा करती है, वहाँ पर देखना, batch code भी लिखा हूँ, इस batch में बना हूँ है, ठीक है ना, सर, process costing क्या होता है, जी department होता है, एक product को बनाने में, अलग-अलग process में लेके, चलना पड़ता है, उसे बोलते है, process costing, जिसने process करा है, वो अराम से लिख देगा, सर, operating costing क्या है, operating costing वो costing है, जो service costing बोलता है, जी सर्विस कोस्टिंग बनाना, लेकिन जैसे की मान लेता है, डॉक्टर कोई समान थोड़ी बना रहा है, hospital कोई समान थोड़ी बना रहा है, hotel कोई समान थोड़ी बना रहा है, या फिर आपका transportation company कोई, इन सभी की जो costing की जाती है, उसको कहा रखा जाता है, operating service costing या operating costing का नाम दिया जाता है, जैसे की for example, transport company, for example, आपका क्या हो गया, railway company, shipping company, ये सारे, एक्जाम पर electricity company, ये सब service cost में आ जाएंगे, sir, output costing क्या होता है, simple सा, ये इतना important नहीं है, लेकिन मैं आपको कहूंगा recommendation के पढ़ लेजे, क्योंकि ज्यादा time मैं आपका लूँगा नहीं, मैं फटा-फटा से अच्छे से theory हो जाए है, ठीक है, ये अगला question क्या है, ये भी इ दिसकस किया था ना, control कौन सा, जो कि action वाली बात आई थी ना, और uncontroll जो कि action से beyond हो, जिस पे कोई दिखता है, ठीक है, difference ये पढ़ लेंगे पहले हम discuss कर चुके है, और, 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 sir, इस में से तो कोई important नहीं है, देखिए, एक chapter खतम हो गया, तो मैं chapter wise बना देता हूं, जैसे की 10 year में दे रखा है, first chapter का आपका खतम हो गया, तो उसी के according मैं video डाल देता हूं, so that ऐसा भी होगा ना, देखो, simple सी बात है, ये cut हो जाएगा, अभी YouTube पे upload हो जाएगा, तो जो बच्चे रात को पढ़ते हैं, उनको प्राइदा मिलेगा, है ना, तो चलिए, हम अभी फिर स इसको cut करके डाल देते हैं YouTube पे, और उसके बाद हम start करेंगे क्या, second chapter बहुत जल्दी खतम कर देंगे, उसको भी अलग-अलग, थाकि so that बच्चा पढ़ पाया अच्छे से, खेंगे ना, आप बिल्कुल समझ में आए ना, आपको ये सारी चीज़ जैसे मैंने बताया, रहे ये मानने न, अगर आप किसी भी एक कभाला हो रहा है न, मेरी वज़े से, तो बस फाइदे की मन दे, आप लोग कितना भी कमेंट करिए, negative बोलिए, कुछ बोलिए, मैंने तो ये एक चीज़ सोच लिया है कि भाई, मैंने इन सभी चीज़ को ध्यान नी देना, मैंने प इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे कि हाला कि मैंने कई बर क्लास में भी डिसकस किया रहे, बहुत बढ़ा हो गया है, अच्छी के सर, ध्यान से समझेगा, सिंपल सा टॉपिक है, माट्रियल का जल्दी खतम हो जाएगा ये, चली आगे आते माट्रियल में क्या इंपॉर्टेंट है, सर, क्या इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है, देखो, मैं वही कर रहा हूँ, बाकिया आप एक्ट्रा पढ़ सकते हैं अपने साब से, सबसे पहला, explain the illustrate और फिर meaning of importance of EOQ, EOQ का क्या मतलब है, तो economic order quantity क्या होता है, हमारा ordering cost और carrying cost बराबर होता है, जिसना material करा होगा, यह समझ जाएगा, इस meaning को, जहाँ पे समान को रख रखाओ का खर्चा और समान को मंगवाने का खर्चा बराबर होता है, उसे बोलते है, economic order quantity, सर, इसका क्या importance है, importance यह है कि हमारे wastage कम हो जाते हैं, हम इतने ही माल को मंगा जितने की जुर्रत होती है, तो सिंपल सी बात है, तो आप सभी को formula पता होगा, आप देखिए, यहाँ पे ध्यान से देखिए, तो जहाँ पे carrying cost, यह वाली जो line है, यह वाली line है carrying cost, और यह वाली line है ordering cost के तो, एक EOQ किसको बोल रहा है, इस वाले point पे, जहाँ आपे होगा था यह theory, कि ABC क्या है, लेकि ABC का मतलब आपका कोई इसका full form नहीं है, इसका नाम ही ABC है, तो सर, ABC का मतलब क्या है, एक inventory system को manage करने का, एक control करने का, उसको ABC के नाम से हम बोलते हैं, सर, इसमें क्या सीखेंगे हम, इसके अंदर हम category wise कर देंगे, जैसे माल लेते हैं, ABC analysis में माल लेते हैं, आपके घर का example लेते हैं, आपके घर में gold है न, बोलो है या नहीं है gold, gold है सर, है बहुत सोना है, सोना नहीं है, बहुत सारा gold है आपके पास, इसका मतलब उसको आपने कहीं तीजोरी में बंद करके रखा होगा, अब quantity की बात करें, बताओ 20 kilo है के 30 kilo है, आप पोड़ी 10-12 tola तो है हमारे घर में, तो वो 10-12 tola quantity बहुत काम है, लेकिन इसको safety आपने ज़्यादा दे रखा है, उसके अंदर investment बताओ कितना लगा है, अगर 10 tola भी है तो बहुत सारा पैसा लग गया सर इसके अंदर, तो एक तो वो हो गया आपका घर का समान, दूसरा समान लेते हैं आटा चावल, तो आटा चावल क्या है, बहुत सारा है, और सस्ता समान है, ज़्यादा पैसे investment भी नहीं लगते और बहुत सारा समान भी आ जाता है, अब यह मत बोलना महंगाई बढ़ गई है, तो उसको आप खुला छोड़ देते हो, इसके उपर ताला लग अगर इसके अंदर देखा जाया है, जितना सोना चांदी में पैसे लगाया है, उसने जूते चपल में लगाओगे तो घर बढ़ जाएगा एक्दम जूते चपल से और कुछी बची भाई नहीं आपके घर में, तो आपके देखिए, यहां पर importance के इस आप से काम कर रहे है, सबसे ज्यादा importance वाला है, आपने तिजोरी में बंद कर दिया, और आप ध्यान दोगे ना तो उसके अंदर ज्यादा पैसा फसा है आपको, उससे कम importance वाला आपने थोड़ा खुला छोड़ा है, ऐसे भी नहीं कि आप बिलकुल घर के अंदर आपने आटे चावल को क्या करा means आपका always best control, इसका ABC का full form ले लो, always एक best control होता है, which means giving the more attention to those items which are आपका cost, जो की cost list में होता है, less attention वहाँ पे those material which are large quantity में होता है और उसकी quantity ज्यादा होती है, देखिए सर, कहता है कि A category में premium घर का सोना आपका, 70% आपका पैसा फसेगा, लेकिन quantity मिलेगी 10% आपके, समझवा रहा है ना, 70 पैसा घर का पूरा पैसा लगगा है, लेकिन समान थोड़ा सा है, 20-20%, देखिए ये percentage नहीं हर जेगा अलग-अलग दे रखा हुआ, इसमें अलग है, बुक में अलग है, तो जो भी percentage आप याद कर करतेंगे, अब इसका बात करते हैं, आपका expansion क्या है, आपका material costing के लिए बहुत important रहता है, इसके अंदर आपका advantage की बात करें, तो advantage ये है, कि अगर आप ऐसे करेंगे, तो आपका business बहुत smoothly run करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा, आपका wastage कम हो जाएगा, importance group जो आपके खरा जाते तो वो खराब नहीं होंगे, तो यही सारे चीज़े इसके advantage है, disadvantage भी पूछा जाता है, सर, यहाँ पे लिखा नहीं है, disadvantage क्या होता है, यह थोड़ा सा complicated है, थोड़ा सा costly होता है, हर जगा जहाँ जहाँ पर disadvantage costing का जाए ना, वहाँ ये word तो लगा सकते हैं, कि यह cost taking है, time taking है थोड़ा सा, यह सारे हमारे disadvantage होते हैं, ठीक है ना, चलिए सर, ABC समझ में आ गया, इसके बाद और क्या करेंगे सर, बिल्कुल चलिए, चलिए, बहुत important chapter, इसमें तो बहुत सारी चीज़े हैं, करने वाला, और अब आ गया हमारा यह रहा, यह रहा, क्लास में भी कर भाए है, what do you mean by the, what do you mean by the bin card and store laser, ठीक है सर, bin card और store laser क्या होता है, रिकॉर्डिंग हो रहा है नहीं हो रहा है, चेक करें, जी, हो रहा है, तो bin card क्या होता है, bin card का आप ध्यान दीजेगा, bin card आप आपने जैसे की, suppose करिए, मैं एक example ले लेता हूँ, आपको समझ जाएगा, आप किस होगा है, और इस जार के अंदर अगर आटा है, तो मॉल में आपको देने वाला नहीं होगा, इसके उपर कितना किलो लिखा होगा, कितने quantity होगा, इसके अंदर ने एक परची डली होती है, यहां लिखके डाले, आप उसी से पहचान जाते हैं, तो यह basically एक card है, जहां पे हम परची, कहां गया परची, यह ब्लैक ले लेते हैं और इससे बात ने बने बने चलो, यह जो परची है ना, इसे बोला जाएगा, बिन कार्ट, ठीक है, तो सर, यह वाला काम तो बड़ा आसान सा काम है, अब देखिए, बिन कार्ट का निचे format भी दे रखा है, क्या होता है, इसके अंदर quantity होता है, और receipt issue के तरीके से होता है, यह थोड़ा advanced level का बना रखा है, पर आप समझिए कि वो परची होता है, ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं सर, बिन कार्ट कौन बनाएगा, बिन कार्ट किसके लिए जरूरी है, तो आपका simple सा जवाब, मैं simple सा जवाब ह बिन कार्ट जो होता है, लो लेवर के बनते हैं, सर अब store laser क्या है, store laser वो होता है, जैसे कि आपके school के अंदर attendance होता है, उसी तरीके से इनका भी register होता है, एक जो कि लीफो फीफो में आप सभी ने किया है material में, याद होगा न, कितना issue हुए, कितना receive हुए, कितना balance हुए, त इस store laser के अंदर क्या रहता है, कि हमारा जैसे कि लीफो फीफो में इस store laser है और इसको, अगर बिन कार्ड पहले बनता है, बिन कार्ड के बाद हमारा क्या बनता है, store laser, बाकि मैंने वीडियो बनाये था, उसके अंदर में न, क्योंकि मैं लिख के समझा पाँ हूँ, तो आप देखिएगा material के second last part में ना मैंने समझाया हुआ इसको आप वहाँ से भी देख सकते हैं इसको बहुत important है highly important डिस बार आया भी था आपका बिन होता है rank होता है slot होता है कुछ भी location उसके हिसाब से कर देते हैं और यह बिन काट वाले सिस्टम बड़ा इस मेंटेन बाइदा आपका costing department मेंटेन करता है इसको डिस इस गीवन अकाउंट इच आइटम स्टोर इंक्लूडिंग द आल रिचिप्ट इशू एंड बैलेंस बूद सारी चीजे quantity value सब कुछ बताता है ठीक है न अब आ जाते हैं सर आगे चलो आगे चलो डिफरेंस यहां से बड़ एच्छ समझवा जाएगा देखो बिन कार्ड रिकॉर्ड इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या रहता है quantity दस किलो है बीस किलो है सो किलो है store laser के अंदर सार quantity भी होता है और value भी होता है कितना वज़ा balance याद आए आपको इसके अंदर तीन में थाट था लीफ और इसे पहले एंट्री करते हैं इसे याद रखिएगा आपको सब को समझ में आ रहा है चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब तो करते ही नहीं जी आप लोग बिल्गोल भी नहीं करते हैं पता नहीं कैसे कैसे बच्चे हैं आज कल बस देखा और फिर सब्सक्राइब नहीं क्या नहीं तो मेरे भी सब्सक्राइबर होते यार कास मेरे भी सब्सक्राइबर कितने होते बोलते हैं कि मिलियंस में होते हैं लोगों के सब्सक्राइबर यहां तो दस जार भी नहीं हो रह सर अगले पॉइंट के बाद फिर से रिवीजन कर लेंगे एक पर अगला पॉइंट क्या है सबसे पहले अब समझे परियोडिक इन्वेंटरी सिस्टम वह होता है जैसे कि मान लेते हैं कि आपका दुकान है दुकान में आपने क्या करा कि एक हपते माल लेके आए और आपने संडे वाले दिन बैट के पूरी अकाउंटिंग कर दी तो उसे बोला जाएगा प्रियोडिक यानि हपते में एक बार चार दिन में एक बार परपेच्वल के अंदर कैसे होता है जैसे दुकान में समान लेके आए खरीद के आप मार्केट से फटा-फट पहले रजिस्टर खोला और उसको आपने लिखने लग गए तो परपेच्वल वह होता है सिंपल सी बात है कुछ समय के बाद समान को रिकॉर्ड करने को प्रियोडिक इन्वेंटरी सिस्टम कहते है और एकदम समान आया है उसी टेम रिकॉर्ड करने को परपेच्वल इन्वेंटरी सिस्टम कहा जाता है इस बात को ध्यान रखेगा ब्रिफली डिस्क्राइब पर्पेच्वल इंडिस इंडर कंटिनियू स्टॉक टेकिंग वेर्द डिसद्वांटिक यह साल चीज़े बताई हुए तो मैंने आपको सिंपल सा क्स बता दिया क्या है इसका मतलब सर चलिए आपने बिछ किया हूए बता देता हूं आपका लॉंग एंड वर्क स्टॉक टेकिंग अव्ड बिफोर क्लोजिंग डाउन अव्ट्री एन्वट टेकिंग अवाइड बनाउड एड़ान वर्श तोक टेकिंग अवर्शमारी एक अव्ट्री-टीज़। पर्पेच्वल का मतलब आपका लॉंग एंड कॉस्टी होता है यह थोड़ा सा पर्पेच्वल इन्वेंटर सिस्टम ऑफ स्टॉक टेकिंग इंट अवोइट देयर फोर क्लोजिंग डाउं मतलब जो हमारे खराब हो रहे हैं उसको अगर यह पॉइंट आपको समझ में भी नह मतलब कि स्टोर इस मिंटेंड रहता है डिटेल होता है रिलाइवर चेक करता रहता है हमीज़ चेक होता रहता है ठीक है ना इसको आप अपने हिसाब से पढ़ लिजेगा आप इंटरनेट पर भी डून लीजेगा आपको इजीली मिल जाएगा इससे इजी लेंग्वेज मि लीफो मैतर्ड कोventions करें ऑट जर ली ओर फिफो कömया होता है लीफो और फिफो का फुल-फार्म ऐसको आपको नहीं मेरे नहीं पुछा स्कॉस्ट फॉस्स पहले श्के अंदर एक्स्ट मिल एक हम्याव न सिके हैं कि व Eagles लें है material which are receive first जिसको पहले receive किया गया issue first उसको issue करेंगे मतलब बासी माल first receive और first बीच देना है पुराने माल को पहले बेचना है बासी माल बेचना है एक तरीके से तो उसे फीफो बहते हैं समझ में है ना बसक्रेश आफ रसी करने है पढ़े सिस्टम इसके क्या पढ़ना इसके अंदर इसके अंदर इसके इसके इन साज तरी आदर को पहले बेचने में कौन bowling साथ हो रहा है यह इंके लिए होताँ सफ गईयरा देखो यहां पर लिखावा भी है कि चैफ मेरिट सिस्टम multiple यह यूज़ करते हैं वैल्यूएशन होता है यह जातर लोग कि यह करते हैं फिफो के disadvantage क्या है आपके यहां पर कहता है calculation become आपका complicated हो जाता है calculation cost taking होता है more time taking होता है यह सब लिख सकते हैं लीफो सब्सक्राइब इस प्लेस टेकन क्या कहता है इस सिंपल टू ऑपर एंद क्वांटिटी यूसपूर प्यूलिटी यूसपूर लाइक फीफो इस तोड़ा आज लिफो नए मॉल आने में क्या हो सकता है इस तो देखे इसको मैं इस लिए थोड़ा फटा फटा से बोड़ वोड़ाँ क्योंकि आप इसे पड़ सकते हैं मैं point to point आप अपने language में लिख हो सकते हैं अगे ना गया यह हमारा briefly explain the fee-fo-lifo तो आगे नहीं करेंगे सरहा एक आता है weighted average price एक होता है हमारा weighted average price और एक होता है simple average price यह थोड़ा सा important है इसको देख लेते हैं बहुत थोड़ा सा simple average price में क्या होता है हम price को average करते हैं और weighted average price में क्या करते हैं हम quantity और price दोनों को average करते हैं जैसे weighted average method देखाता था न तो क्या करते थे quantity total करते थे और divided by price कर देते थे यहाँ पर क्या होता है simple price price को जैसे कि माल लेते हैं एक तारिक को माल खरीदा पांच रुपए का बढ़ा बहुत बढ़ा हो गया दो तारिक को माल खरीदा छे रुपए का तो हम पता है क्या करेंगे इन दोनों को जोड़ देंगे छे और पाँच गया रहा और इसका प्राइस आजाएगा 5.5 तो यह हो गया प्राइस कि यहां पर कहीं पर डिसकॉषन किया कि आपका यहां पर वेट कितना कॉंटिटी एक तो यह प्राइस और रहता है क्या रहता है इस चैजसे माल लेतने कि इसके में एक्जामपल देगा कार्पेंटर कार्पेंटर को आपने एक लकडी दिया और उससे बोला दर्वाजा बनाए तो सारा लकडी एक्जेक्टी यूज नहीं होगा कुछ टुपड़ा तो बच्छे का ना काट पेटके उससे बोला जाता है स्क्राइब हमेसा फिजिकल फॉर्म में होता है यह बिख जाता है हमेसा हम वेस्टेज भी सकता और नहीं हुए सकता है और नहीं भी सकता है दो नूची जो जी है जैसे की हमारा अभी एक्जामपल भी देख लेगे हैंगा बता दो तो समझ में आगा चलिए सर का एक्जामपल देखा है पीज पर फरणीचर और टाइमिंग इसे सकते हैं ठीक्या बेस्टेच का इग्जामपल क्या है पहले हम पढ़ लेते हैं वेस्टेच is a type of loss material different from the scrap यह scrap से अलग होता है the sense where scrap is always physically present scrap तो हमी साथ physical होता है wastage may or not be physically मतलब हो भी सकता है टुकड़ा और नहीं भी हो सकता है this means the wastage may be visible or invisible ठीक है सब मतलब देखा भी जा सकता है नहीं भी it may be the disappear form of आपका smoke और आगे कहता है evolution ठीक है wastage has not realizable यहां पर wastage को बीचा नहीं जा सकता जबकि scrap को बीचा जा सकता है wastage also classify into the normal loss, abnormal loss में wastage को classify किया जाता है ठीक है cost of abnormal wastage charged to the costing profit and loss account और इसे हम controlling wastage भी कहते हैं wastage report should be prepared periodically आपका periodically बनाया जाएगा और एक्सेक्टरा सारी बाते बूली गएगा ध्यान रखेगा spoilage क्या होता जब हमें order मिलते हैं हम कम quantity बना पाते हैं से spoilage कहते हैं spoilage may be defined as the portion production may be below normal quantity level जितना हम बना सकते हैं उससे कम लेवल पर हम production करके चल रहे हैं उसे spoilage बोल जाएगा इसको भी हम क्या करते हैं अबनॉर्मल लॉस मान लेते हैं इसको भी और इसे ट्रांसफर करते हैं कॉस्टिंग पीनल में तो इससे याद करिएगा और एक आता है हमारे defective यह इंपॉर्टेंट है defective का मतलब जब माल बना रहे है तो उसमें कुछ defect निकल लिया तो उसे बोला गया जाएगा defective it can be rectify the incurring cost और इसको कई बार rectify भी कर दिया जाता है आप कई लोग खाने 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 करें खाने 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 रहे हैं फ्ल stupid बहुत अब यह को तो तो समझ में आ रहा होगा आपको अब आ जाते हैं इन्पोर्टेंट कॉस्टिंग पढ़ने को यह भी एवी सी होता है लेकिन दुगों वाला एवी सी जो पहले पढ़ा हो दूसरा है तो देखो एक्टिविटी बेस कॉस्टिंग क्या है यह एक मॉडरन टेकनीक है पहले एक ट नहीं होते थे आज पॉडक्शन देपार्टमेंट अलग कर दिये गा है इस अटिविटी बेस कोस्टिंग होता है क्या होता है एक मॉडरन अप्रोच है जो की करा जाता है चलिए देखें पढ़ते हैं क्या कहता है क्या ता अबिसी इस कॉस्ट आपका एट्रिपिशन कॉस् इन डारेक्ट एक्टिविटी ओर्डरिंग सेटप या फिर अज्यूमिंग क्वालिटी के बेस पे इन ट्रेडिशनल सिस्टम कॉंस्ट अकाउंटिंग इस पॉड़क्शन अड्मिस्टेटर और सेलिंग अड्मिस्टेटर और ओवरहेड आर एलोकेटेड एन अपोर्शेट इ जो डिस्टिविशन किया जाता था ओवरहेड को हैस सर्टीन लिमिटेशन कुछ इसमें लिमिटेशन था पुराने में ठीक है ना इन रिस्पेक्ट ऑफ एकुरेसी ऑफ कोस्ट प्रॉडक्ट सर्विस इन दा ओर और और इसके साथ साथ इसे ट्रेडिशनल अप्रोच भी ल प्रॉडक्ट के अंदर आ गया है यह ABC सिस्टम रेकोगनाइज दा रिलेशन्शिप बिट्विन दा एक्टिविटी एंड प्रॉडक्ट उसके बीच में बताता है तो सिंपल सी बात करें तो एक्टिविटी बीस कोस्टिंग क्या होता है यह हमारा नियू है लेटेस है तो लग-अलग लेवल पर इससे किया जाता है सिंपल यहां पर हमने देख लिया सिंपल एड डिफरेंस पहले ही मैंने पता दिया था चीक है सर यह चप्टर भी खतम होता है लेबर लेबर भी काफी इनपोर्टेंट है तो चलिए फटा-फट इस चप्टर को रिवाइश कर क Branch लेते हैं इसमें से काफी कॉस्छन हमने देके हैं फटा-फट सफटाप्ट एसको खटकर करो सब्सक्राइब कर, तो नहmern". रहे हैं इसमें और भी चैप्टर और साव जैसे दहूगे इसे क्ड़िए के दिए जान पर राते हैं उसे में यहला खाम है सांट रहेंगे की थे Dew LIAR ड़ियग जरा क्योई킨 सरें पहले मृश्य क्ट़िए जहां पहले जरा और सुर्फ ऑर प ses़ इसे दो बात चलते हैं जी आगे चलते हैं आगे हमने क्या पढ़ा था इसके अंदर बिनकार्ट और स्टोर लेजर आ जाएगा भी बिनकार्ट और स्टोर लेजर में क्या डिफरेंस है बिनकार्ट क्या होता है एक पर्ची के तरीके से बना के डालते हैं स्टोर लेजर क्या होता है यह हमारा जो department करता है जैसे लीफो फीफो था वो एक store laser था इसके बीच में difference पूछा जा सकता है जो कि difference यहां पे given था bin card record only quantity और जबकि store laser में quantity और value दोनों होता है bin card store की पर बनाता है यह department बनाता है bin card पहले किया जाता है store की बाद में किया जाता है चलिए जी इसे revise कर रहे हैं इसलिए मैं फटा फट बोल रहा हूं already मैं इसको discuss कर चुका हूँ लीफो फीफो क्या होता है last in first out first in first out तो फीफो के अंदर बासी माल पहले बेचो लीफो के अंदर ताजा माल पहले बेचो इसके merit de-merit आप देख लीजिएगा क्यों कि मैं ज़्यादा time नहीं लेना चाहता आपको बस कर्क्स बता रहा हूं ताकि आपको याद रहे इसके अंदर के हाँ यह theory भी पढ़ा था यह देखेगा simple average price के अंदर क्या होता है जैसे मैं एक्जामपल लिया था सिर्फ प्राइस को total करके दो से डिवाइड कर दिया जाता है वेट में क्या करते है तोटल जो cost होता है उसको हम टोटल quantity से डिवाइड करते हैं ठीक है सर इसक्रैप क्या होता है जिसके फिजिकल फॉम में होता है जिसे हम बेच देते हैं जैसे मैंने लकडी का बला वेस्टेज क्या होता है सर यह आपका invisible भी होता है और यह due to हमारा क्या होता है जैसे abnormal loss, normal loss क से कम बना देते है c is brain हम क्या करते हैं कम बना देते एक पर लिया था आहप चि से यहाँ तरहं haya यहां पर यह चप्टर होता है खतम इस चप्टर को भी कट कर देते हैं उसके बाद हमारा देख लेते हैं तीसरा चप्टर इतने बड़ा है सर इसमें से भी बहुत कुछ आता है या इसके बात ओवरेड भी है चलिए सर स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट अब नेक्स्ट जो है हमारा वो क्या है हमारा सर वो है अगला थियोरी चलिए फटा-फट से खतम करेंगे थोड़ा और स्पीड बढ़ाएंगे और यहां पर हम पढ़ेंगे जो जो इंपॉर्टेंट है फटा-फट से चलिए आगे चलिए इसके अंदर आपका एलोकेशन और अपोर्समेंट क्या होता है और एब्जॉप्शन ओवरहेड क्या होता है काफी काफी इंपॉर्टेंट हम किस पर आए लेवर पर है अच्छा एक दम चुट्टू से चप्टर है और सिंपल जब मैंने लेवर चप्टर करवाया है वह रिसेंटली कि उसके अंदर भी आपको बताया था कि इन चर्थ चलिए पहला इंपॉर्टेंट नहीं है लेवर का दूसरे की बात करते हैं कि अग्युद्ध करते हैं यह बिल्कुल इंपॉर्टेंट है लेवर टॉनवर क्या होता है इसके अंदर बदाय थे तीन मेंटड होता है सब्सक्राइब करना है जैसे कि आपका लेवर टॉनवर में तो सबसे पहले देखो क्या कहता है इस ऑफन टुदा फैक्ट्री ओवरेड चेंज इन द वन तो अनदर जो कहता है हमारा फैक्ट्री की खर्चे इम्प्लाइमेंट की वज़े से इंपॉईर की वज़े से चेंज हो जाता है संगा लेवर उसके पास इसने कहा इसके method हमारे पास तीन है आपका separation method का formula लिख दिया replacement का लिख दिया flux का लिख दिया इसके बाद इसको समझा दिया इसने अब इसके बाद avoidable cause of include reason like क्यों होता है हमारा labor turnover निकालने की जौरत क्यों होता है सर दिवाली के time पर आप देखोंगे बिठाई वाले बहुत सारे वर्कर रख लेते हैं दिवाली खतम होते ही वो क्या करते हैं उस नर्ट को निगाल देते हैं तो percentage जाना unavailable cause can be include reasons such इसके लिए जैसे प्रस्नल आपका या फिर रेटायर्मेंट हो जाता है सिखने सो जाता है इसके वज़े से रिट्रेज के जाता है यह सिंपल सी बात है कि हम इंप्लोई को निकालते है क्यों है रिट्रेश्मेंट में इंप्लोई को निकालते है इसके बाद जाता है इस लिफटेश्मेंट के बाद आपका आ जाता है इस है आपका रिप्लेस्मेंट और एक क्या था सेपरेशन सेपरेशन में क्या होता है निकाल देना रिप्लेश्मेंट का मतलब नए इंप्लोई को भरती कर लेना उसी के बारे में नीचे लिखा हुआ है ठीक है न इसको पढ़ लेंगे वैसे मैंने डिटेल में डिसकुस किया था अभी रिसेंटली बढ़ा होगा तो मेरे आइडिल टाइम आइडिल टाइम मोस्ट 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 क्या होता है सब्सक्राइब भरता होता है इकनौमिक रीजन हो सकते हैं आपके या आपके मैं। manufacturing reason हो सकते हैं बहुत सारे reason हो सकते हैं मतलब employee को काम नहीं मिला उस time पर जैसे माल लेते हैं कि material आपके time पर office factory नहीं है तो employee थो खाली बैठा है उसे idle time हो ठीक है ना दूसरा आप माल लीजिए इसके अंदर क्या हो सकता है second अगर बोले तो आपका light चलेगे office के अंदर generator नहीं लगा रहता तब भी idle time है आपका machine खराब हो गया वो भी idle time होगा तो बहुत सारे reason नहीं होने का idle time का मतलब मैं simple बता हूं जिस time पर employee खाली बैठा होता है काम करना चाहता है लेकिन वो काम नहीं कर पा रहा उसे idle time बोलेंगे कई बार इंप्लोई एकर जान बुझके काम नहीं कर रहा वो भी idle time होगा तो idle time क्या है इसके बाद what is the different idle capacity and idle time idle capacity का मतलब जो काम करना चाहते हो 100% पर काम नहीं कर रहे उससे काम पर कर रहे idle capacity idle time का मतलब worker काम नहीं कर रहा तेकि idle time में क्या लगता है the time wage system of the wages payment worker paid time basis and through the time booking method इसको time basis पे payment तो होगा maintaining time card job card के साब से महीं लेगा it is usual find that the difference between the आपका actually spent क्या कहता है विच दे आर पेड time they actually spent on production job the very difference called idle time out मतलब simple सी बात है आप द्यान से पढ़िए गया इसको बात हो ही कह रहा है कि जिस टाइम पर वरकर को payment दे रहे हैं लेकिन उसने काम नहीं किया खाली बैठा रहा है उस इडिल टाइम क्या होता है देखो वेजेज जो दिया जाता है ना वह आठ गंटे का time होता है इस्टेंड़ का time होता है उसके बात जब एक्स्ट्रा टाइम करते हुशे बोला जाता है तो वह चीज़ें यहां पर लिखा हुआ है वेजेज पर एक्स्ट्रा पैसे मिलते हैं तो इसमें सार इतना नहीं है यहां पर अलग से आये ना आइडल और बोनस पेवल टो इंप्लोई और यह दोनों इंपॉर्टेंट है पहला पॉइंट में इसने डिस्क्राइव कर दिया और लीव विद वेज इसके अंदर कैसे कैसे दिया जाता है हमारा दूसरा नहीं दू बोनस प्लाइन भी देखे एक बार अभी तक आया नहीं आया आ गया तो इसके अंदर पता है क्या देखिएगा कि बोनस स्कीम किस किस की है बोनस स्कीम है मैंसे का रौन का टेलर का जो था टेलर का इनका आप देखके जाएगा ठीक है तो सर यह चप्टर भी होता है खतम और इस चप्टर के बाद हम अगले चप्टरों के उपर चलेंगे इसको भी हम कर देते हैं रिकॉर्डिंग स्टॉप इस मेंसे जो बताया है वह जाते हैं हम ओवर हेड के कुछ पॉइंट करने के लिए जो इंपॉर्टेंट है चलिए सर यहां से स्टाट काफी इंपॉर्टेंट थोड़ा बढ़ा चार देते हैं ठीक हैं काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और एकजाम में पूछा भी गया था सर क्या पूछा गया था एक्जाम में तेखे ऐलोकेशन और अपोर्ट्स्मेंट उस सभी बांड देना बांड देना ओंते冰ॉस निस्थमयटल बढ़ जाएगा जैंग जैसे फ़रेंपल मैं बात करण he आपके तीन डिपार्टमेंट मैं यहां पर लिखने की फोस्स करता हूं बड़ पता ही आपको जैसे कि एक डिपार्टमेंट दो डिपार्टमेंट और तीन डिपार्टमेंट है यहां पर एक इंप्लोई काम कर रहा है एक यहां पर इंप्लोई काम कर रहा है एक यहां पर लेकिन यह जो टिपार्ट्मेंट अनल लेते हैं 5000 यह चाहिए प्राट्मेंट तो इसको जब हम बाटेंगे इसे बोला जाएगा यानि allocation का मतलब उस area का specified खर्चा है कि उस area में जाएगा आपको पता है कुछ ऐसे खर्चे हैं जिसे हम एक ratio में एक proportionately बाट देते हैं उसे बोला जाता है अपोर्समेंट करना सर absorption overhead क्या होता है absorption का मतलब जितना हम costing के अंदर खर्चा करते हैं सब absorption होता है depreciation मैंने finance में लगाया 100 रुपए और cost में लगाया 80 रुपए तो absorption पता है cost में कितना है 80 रुपए लेकिन under absorption है क्योंकि cost में finance की तुला में हमने कम लगाया है तो इसलिए इसे बोलेंगे under absorption सेम ऐसे देखा जाए तो अगले point पर चलते हैं जैसे मान लेते हैं कि worker की salary salary finance में है 25,000 और cost में है 30,000 तो absorption कितना होगा 30,000 लेकिन यहां पर over absorption माना जाएगा ठीक है न तो एक है allocation allocation का मतलब उसी जगहे का खर्चा जहां के लिए है उसे allocation कहेंगे अपोर्समेंट खर्चा पता नहीं चल रहा एक ratio में बांट देंगे अपोर्समेंट absorption जितना भी खर्चा हुआ हो actual basis पे या estimated basis पे जो भी है उसे absorption बोला जाएगा costing ठीक है जी सर बहुत simple अब इसके साब से आप पढ़ेंगे तो बहुत समझ में आ जाएगा क्याता है कि अपोर्समेंट है या पहले कहुंसा allocation है allocation process to the street overhead cost particular cost center के उपर जाएगा हमारा हर cost का department अलग होता है where the nature of expense such that can be easily identify with the particular cost center किस से related है easily identify हो जाता है cost center full allocation for example salary paid to foreman आपका in charge particular production department तो उसको दे दिया जाएगा उसे बोले सर एपोर्समेंट क्या है it is the distribution overhead overhead जो खर्चे होते हैं done in the cost overhead ठीक है which cannot be wholly allocated a particular department एक department से नहीं हो सब पर यह जैसे मैंने बता है salary paid to work manager paid watch and ward staff watchman की selfie जब दोगे आप तो सब कुछ देख रहा है वो सारी department बढ़ता है ward staff ward staff को नहीं तो खाने भी ना बना रहे हैं उसको बोलते होंगे भई मिझे ज़्यादा आइडिया नहीं बढ़ता है तो वह होगा तो उसका भी salary सी तरीके से बढ़ता है हमारा apportionment of the process आपका splitting up the item overhead expense तो सिंपल सी बात है सर पढ़ ले जिगा देखिए यहां पर दे दिया इसने rent of building इसे बाटा नहीं जा सकता इसे हम बोलेंगे क्या apportionment cannot be allocated similarly indirect material वगेरा जर्नल एक्समेंस ठीक है ना absorption overhead तो यहां पर देखिएगा सर absorption का मतलब क्या है absorption is the allotment of overhead to the cost unit cost unit के रुपेज साब से होता है it's referred to charge overhead of the cost center different cost unit उसे absorption बोलेंगे simple सी बात है भाई खर्चा होगा cost sheet में डालेंगे उसे absorption बोलेंगे खर्चा होगा ठीक है ना इस तरीके से आप एक बार पढ़िएगा और इसको समझीएगा मैं तो देखो simple सा point बता रहा हूं जिसमें आपको याद रहें such a cost unit भी ए अपोर्समेंट पोर्सन तो आप एक बार पढ़ लिएगा absorption को इतना important absorption नहीं है जब यह बहुत अगला service department distribution service department कौन से होते हैं और distributed cost कर रीक तो इसके इन दर आपको बताया था और इसके अंदर methods भी थे second department में बाटने का जैसे कि store को कैसे बाटोगे तो मैंने जब class में करवाया ना overhead देखू कि पहले class में इस सारे चीजा मैंने लिखवाई हुई है और वहाँ समझाए हुआ भी है तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं लोगा हर चीज को बाटने का देखो यहाँ पर अपूर्समेंट है जैसे store को किसमे बाटेंगे material में timekeeping को किसमे बाटेंगा number of employee में केंटीन को किसमें बाटते हैं, number of employee में, power को किसमें बाटते हैं, heat में, horse power, repair को किसमें बाटते हैं, value of assets में, सारी चीज़े दिये रखा है, अपोर्समेंट कैसे किया जाता है, छीक है न? simple सी बात है, और यह इनके कुछ methods है, जैसे कि इसके अंदर repeated method था, और simultaneous trial and error याद होगा, यह आप देखना चाहते हैं, तो class number 3 और 4 में, overhead में दिख जाएगा, इसके method भी, जिसके उपर discuss किया, अगर आपने दिखा है, what do you mean by the objection, overhead फिर से आगया है, यहाँ पर अच्छे से समझ स होते हो, objection is allotted to overhead to the cost unit, cost unit पे होगा, it's, मतलब जो भी बनाओगे उस पर जो खर्चा होगा, it's referred to the charging of overhead of cost center to different cost unit, जिस cost unit पे होता है, उसे overhead objection बोल जाता है, such way, each cost unit be an apportion, appropriate portion of the share of overhead, हर जो भी unit होते है, उसका एक अपना overhead होता है, उसको उपर जो भी overhead, यानि जो भी खर्चे होंगे, उसे हम absorption बोलेंगे, overhead absorption is process of allotting to the total cost of, इसके बात कहता है, आगे simple सी बात है, while allocation of the apportion, तो मैंने पहले बता है, recovery overhead under होता है, तो इसको आप पढ़िएगा, पढ़िएगा, अब आते हैं जी, और क्या है इसमें important, हाँ, सर, important यह है, कहता है, explain the percentage, rate, method, absorption, इन सभी को explain करिए अच्छे से, तो मैंने बड़े सारे percentage बताया था, direct material percent, overhead की last class देखिएगा, सारी percentage आपको बता चल जाएगा, देखिए मैं इसलिए बता रहा हूँ कि theory को practical से connect कर रहा हूँ, उसको समझ में आ जाएगा, तो वहाँ पर यह जितने भी percentage आपके formula दिख रहे हैं न, overhead divided by direct wages into my hundred, सब लिखे हुए, आपको वहाँ से समझ में आ जाएगा, तो मैं यहाँ आपका time नहीं लेना चाहता हूँ, machine hour rate सर क्या होता है, जब हम एक घंटे पे machine drive का कितने खर्चा पड़ेगा, उसे machine hour rate कहते हैं, इसको हम calculation कर लेते हैं, cost sheet की मतद से, जैसे कि हम आने पहले पताया हुआ है, fixed charge, running charge variable का charge के इसाप से, अगला question क्या है, यह देखिए, under over objection आगया question important है, आप इसको भी पढ़िएगा, मैंने बताया example, under objection कब होगा, over objection कब होगा, जब हमारा ज्यादा खर्चा होगा, तो over है, जब कम होगा, तो under है, एक question भी किया था मैंने इस पे, ठीक है ना, तो आप इसे पढ़िएगा, जरूर, सर आप तो सबको बोल रहे हैं, पढ़िएगा, मैं थोड़ा-थोड़ा बता रहा हूं, आपको connect जरूर कर रहा हूं, ठीक है ना, यह क्या था, सर, how will you treat in the cost account, सबसे पहले, interest on capital, cost account कि नहीं होता, सर, कोई treatment ही है, the certain item of the income and expense are, which are include in the financial account, does not find place of cost account, simple सी बात है, तो इसे नहीं करेंगे, leave wages, इसे करेंगे जी, सर, होता है, audit fees भी होता है, आपका admin का part, holiday with pay यह भी होता है, bed debts होता भी और नहीं भी होता, casual ways होता है, carriage invert भी होता है, तो जो चीज़े खर्चे होती है, उसको कहाँ दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे, उसी को थोड़ा बढ़ा चड़ा के इन्होंने बढ़ा बढ़ा लिख रखा है, चलिए, और सर, इसके अंदर important की बात करें, कोई important दिखें, अगला है method of costing method के अंदर क्या होता है, हमारा costing के अंदर, simple सी बात है, एक ना अच्छा वो question कर ले न, costing standards वाला, आपके पास, तो मेरे पास पता नहीं कहाँ पे है, मैं टेलिग्राम पे डाल दूँँगा, standards वाला book में से देखके, एक ये normal, abnormal gain, loss, ये पढ़ लीजेगा, process के अंदर मैंने बड़े अच्छे से कराया है, normal loss क्या होता है, वो loss, जो की normally होता ही होता है, production करने में हर बार होता है, उसे normal कहता है, regular, abnormal क्या होता है, जो irregular होता है, इसका cost हम निकालते हैं, normal का हमारा दिया हुआ होता है, सर अकाउंटिंग सिस्टम, maximum theory का part cover कर लिया, इसके साथ साथ कुछ theory और रहती है, आपकी मैं एक बार check कर लेता हूँ, क्या-क्या theory रह गई है,